Hi friends, welcome to Rekha Sanju kitchen corner. Friends, आज हम बनाएँगे high protein seeds snacks with dry fruits. तो चलिए स्टार्ट करते हैं। seeds snacks बनाने के लिए हमने कौन कौन से सीड्स लिए हैं? सबसे पहले हमने लिया है एक कटोरी वाटरमेलन सीड्स यानी तरबूज के बीज। एक कटोरी हमने ली है musk melon seeds यानी खरबूजे के बीज। आधा कटोरी हमने लिया है pumpkin seeds यानी कद्दू के बीज। आधा कटोरी हमने ली है किशमिश, एक कटोरी बादाम, एक कटोरी काजू और आधा कटोरी हमने लिया है flex seeds यानी अलसी। तो देखिए फ्रेंड्स, आप चाहें तो कटोरी से नाप के ले सकते हैं या 100-100 ग्राम आप वेट करके भी ले सकते हैं। आप सीड्स को कम ज़्यादा अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग भी शामिल कर सकते हैं। साथ में हमने ली है ये berries, ये हमने ली है क्रैनबेरी, साथ में ही ली हमने ब्लैकबेरी और ये हमने ली है चेरी। फ्रेंड्स, ये स्नैक्स का जो टेस्ट होता है एकदम डबल कर देंगी। तो चलिए सबसे पहले हम पैन लेंगे और उसमें हमने डाल दिया आधा कटोरी नमक। नमक अच्छे से गर्म हो जाएगा तो हम सीड्स और dry fruits नमक में ऐड कर देंगे। फ्रेंड्स, ध्यान रहे हमें berries और किशमिश को रोस्ट नहीं करना है। तो नमक अच्छे से गर्म हो गया है और हमने सीड्स इसमें ऐड कर दिए हैं। अब सारे सीड्स को हमें लगातार चलाते हुए बिल्कुल धीमी धीमी आंच पर रोस्ट करना है। फ्रेंड्स, ध्यान रहे बिल्कुल धीमी धीमी आंच पर ही रोस्ट करें, नहीं तो सीड्स जल जाएंगे। नमक में रोस्ट करने से सीड्स में हल्का हल्का सा नमक का टेस्ट आएगा, जिससे खाने में काफ़ी टेस्टी लगेंगे। फ्रेंड्स, ध्यान रहे जैसे ही सीड्स भुनना शुरू होंगे तो इनमें से चटचट की आवाज़ आएगी और अच्छी सी खुशबू भी आएगी। तो देखिए बीज काफ़ी अच्छे से भुन चुके हैं, काफ़ी अच्छे से रोस्ट हो गए हैं। अब हम एक छलनी की हेल्प से इस तरह से ये बीज छान लेंगे और इनसे नमक अलग हो जाएगा। देखिए इस तरह से बारी बारी से छलनी से हम सारे बीज निकाल लेंगे छान कर। तो देखिए फ्रेंड्स, इस तरह से हमने नमक से छान कर सारे बीज निकाल लिए हैं और इस बचे हुए नमक को हम ठंडा करके कंटेनर में डाल देंगे ताकि दोबारा इसे यूज कर सके रोस्ट करने के लिए। तो देखिए फ्रेंड्स, सारे बीज हमने रोस्ट करके ठंडे कर लिए हैं। अब हम इसमें ऐड कर देंगे किशमिश, आधा कटोरी हम इसमें डाल देंगे ब्लैकबेरीज, आधा कटोरी हमने इसमें डाल दी है cranberries और आधा कटोरी हम इसमें डाल देंगे cherries. और इन सब dry fruits को अच्छे से मिक्स कर लेंगे।
फ्रेंड्स, ध्यान रहे, सीड्स को पहले अच्छे से ठंडा कर लें, उसके बाद ही इसमें berries डालें। तो देखिए, हमने सारे ड्राई फ्रूट्स को अच्छे से मिक्स कर लिया है। तो देखिए फ्रेंड्स, इस तरह के एयर टाइट कंटेनर में हम इसे स्टोर करेंगे। ये छः से सात महीने तक बिल्कुल ख़राब नहीं होंगे। फ्रेंड्स, ध्यान रहे, बीज जब बिल्कुल ठंडे हो जाएं तभी इन्हें स्टोर करें। आप इस तरह के छोटे छोटे कंटेनर में डालकर अपने बच्चे के स्टडी टेबल पर या सेंटर टेबल पर रख दें, जहां ये दिखाई दें और खाना याद रहे। फ्रेंड्स, इससे आपके शरीर को काफ़ी एनर्जी मिलेगी और यह सब तरह की कमजोरी को दूर करेगा। देखिए, एक बड़ा चम्मच आप अपने खाने में इसे ज़रूर इस्तेमाल करें। आप चाहें तो दलिए में डालकर या कॉर्नफ्लेक्स के साथ या ऐसे ही दिन में स्नैक्स के तौर पर इसे अपने खाने में शामिल कर सकते हैं। यह आपके शरीर की हर तरह की कमजोरी को दूर करेगा और ये खाने में काफ़ी टेस्टी भी लगते हैं। तो फ्रेंड्स, आप भी इस इजी रेसिपी से सॉल्टेड सीड स्नैक्स बनाएं और इंजॉय करें। वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक सब्सक्राइब ज़रूर करें। Thanks for watching.